देखिए, हमारे मन में सवाल कैसे आते हैं, फ़र्क इससे पड़ता है। मैं हूँ अनिमेश, एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार एक राजा ने अपने दरबार में कहा कि मैं आप लोगों को एक प्राइज देना चाहता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। मेरे पास जो भी कागज़ में आग लपेट कर लेकर आएगा, मैं उसे एक लाख सोने के सिक्के दूँगा। सारे दरबारियों को लगा ये राजा ना मज़े ले रहा है। ये कुछ देने ही वाला नहीं है, इसीलिए ऐसा इम्पॉसिबल सा टास्क रखा हुआ है। अरे आग भला कागज़ में लपेटी जा सकेगी? ये पागल हो गया। लेकिन एक दरबारी था। उसने सोचा कि यार, चलो राजा ने कह दिया है, मुश्किल लग रहा है, लेकिन होगा कैसे? वो सोचता रहा सोचता रहा और उधर राजा इंतज़ार करता रहा कि कोई एक तो आए, कोशिश करके तो देखे। फिर फाइनली वो दिन बीत गया। दूसरा दिन आया। दूसरे दिन वो दरबारी राजा के दरबार में आया और उसने कहा कि महाराज, प्रणाम। आपकी जो शर्त है, मैं पूरी करने के लिए तैयार हूँ। आप बस इनाम तैयार कर लीजिए। राजा ने थोड़ा और एग्ज़ाम टफ कर दिया। कहा कि अगर तुम्हारी कोशिश कामयाब नहीं हुई तो तुम्हें हम सजा भी दे सकते हैं। दरबारी ने कहा, ठीक है महाराज, जैसा आपको सही लगे, लेकिन मैं तैयार हूँ। आप मुझे कागज़ दिलवाइए। राजा ने कहा, ठीक है भाई, कागज़ दो। उसे कागज़ दिया गया। उसने कागज़ का एक लालटेन सा बनाया और उसके अंदर एक दिया रख दिया और कहा कि लीजिए महाराज, मैंने आग को कागज़ में लपेट दिया। फ़र्क यही है कि उसने सोचा यह काम कैसे होगा, बजाय इसके कि यह काम नहीं होगा। मैंने कहा था, सवाल कैसे हमारे मन में आते हैं, फ़र्क उससे पड़ता है। तो चलिए सवाल बदलते हैं, फ़र्क पैदा करते हैं, आज कुछ अच्छा सुनते हैं।